तो आज मैं आप लोग के लिए लाए हूँ दर राइज ओफ नेक्सालिजम इन यूरोप याने की नेक्सालिजम का यूरोप में कैसे राइज किया था तो यहां पर आप लोग को एक फीगर दिख रही होगी आप लोग देख सकते हैं इस फीगर में आप लोग को क्या दिख र और यह इंट एप लेन नेतरा होगा। कुस्स फ्लेज्स दिख रहे होंगे। यहां पे कॉस्ट करद ने क्वेरु में जुद्हु जुनादी से सब्सक्राइबर अनंट नेमों में जुद्ञाइब। यहां पर दूर Jew लुद्म आए और इसको नेमाय दलेог आण है। तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं फैरिक सोरियों ने यहां पर आप लोग को क्या क्या बताया है तो यहां पर क्या क्या है उन्होंने तो अपने ड्रीम को बताया है कि यहां पर कैसे वो विज्वालाइज करते हैं और यहां पर उन्होंने इन सभी को जो की यहां पर और यूरोप के जितने भी मैन और मेन हैं, किसी भी क्लाशिक्स के हैं, कोई भी हैं, वो एक लॉंग ट्रेन में जर्नी कर रहे हैं, और होमिच देते हुए जा रहे हैं, स्टेक्शू अफ लिवर्टी को, और यहां पर आप लोग देख सकते हैं, यहां पर क्या कर रहा है, तब personify कर रहे है liberty को जो कि यहाँ पे जो female figure है female figure कौन है तो यहाँ पे statue of liberty जो है वो female figure है जो कि personify कि इसको कर रही है तो liberty को personify कर रही है और यहाँ पे उसके बाद दिया गया है कि here you recognize the torch of enlightenment she bears in one hand and charter of rights of man in other यहाँ पे इनके hand में आप लोग देश सकते हैं torch of enlightenment और यहाँ पे इनके एक हाथ में torch of enlightenment है और एक हाथ में charter of man rights दिया गया है और इसके बाद क्या लिखा गया है कि on the earth in the foreground the image lie the shattered remains of the symbols of absolutist institutions यानि कि यहाँ पे जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे यहाँ पे जो shattered है नीचे में दिया गया वो क्या है तो absolutist कितने भी थे उन सारे के remains दिये गए है यहाँ पे नीचे में और उसके बाद क्या किया गया है तो in the utopian vision अब utopian vision यह होता है कि वो अपने आप में कालपनिक कर रहे हैं सोच रहे हैं और identify कर रहे हैं कि यहाँ पे अलग-अलग nations के अलग-अलग उनके खुद के costume हैं और their flags हैं यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इनके flags अलग-अलग दीख रहे होंगे और इन्हों ने dress भी अलग-अलग पहीन रखा है यहाँ पे और उसके बाद क्या है यहाँ पे शिर्फ एस्टेक्शू ओफ यूनिटी को कौण-कौण पास किये हैं तो शिर्फ यूनाइटेर स्टेट्स, स्वीचर लेंड और यहाँ पे कौण तो फ्रांस भी है जो जिन्होंने स्टेक्शू ओफ लिवर्टी को क्रोस कर लिया हैं और जो भी कोई स्टिक्शी ओफ लिवर्टी को क्रोश कर लिए हैं वो क्या हो गए तो यूनाइटेड नेशन यानि की स्टेट नेशन बन गई यानि की उनको फ्रीडम मिल गई है अब यहां पर आप लोग देख सकते हैं जर्मानी का जो फ्लैग है वो कैसा है तो दे ब्लैक लेड कलर से बनी हुई है और यहां पर जो इमेज बनाए गई है वो कि इनके द्वारा बनाए गए तो सोडियों ने क्रियेट की हैं और जर्मन पिपूल अभी भी यूनाइटेड नेशन नहीं बना है और इसलिए वो इस एक्सप्रेशन को लिवर्टी के एक्सप्रेशन को होप की द्वारा दिखाते हुए 1848 को भी अपने आपको लिवर्टी के लिए दर्का रहे हैं और यहां पर जो जर्मन स्पीकिंग प्रिंसिपैलिटी जो है वो डेमोक्रेटिक कंस्टिक्यूशन के अंदर में आ रहा है यहां पर इन लोगों के पास अभी भी कोई एक झाल